जहीं दोस्तों, अभी कुछ समय पहले मैं एक ट्रेनिंग कोर्स के लिए गया वा था, हम 30 लोग थे जो अलग अलग जगाओं से आये हुए थे एक दिन हमारी क्लास का लेक्चर लेने के लिए टीचर मिस्टर भटसर आते हैं, वो हमारी क्लास को एक वर्क कराते हैं कि हमें अपने प्रोस में रहने वाले सबसे सेतान बच्चे के बारे में बुराया लिखनी हैं, तो हम कितने पेज लिख सकते हैं, कोई कहता है एक पेज, कोई कहता है दो पेज, लिख सकते हैं इसके बाद सर ने हमें होमवर्क दिया जिसमें करना ये था कि हमें अपने बुरायों के बारे में लिखका लाना था Next day सर ने पूछा पताओ अपनी बुरायों के बारे में कौन-कौन लिखका लाया तो क्लास में किसी भी स्टूडेंट में एक भी लाइन लिखकर नहीं ला पाया जब क्लास से पूछा गया वो ऐसा क्यों नहीं कर पाये तो क्लास कहती है कि हमें अपने अंदर बुरायां नहीं दिखती है तो सर हमें समझाते हैं कि हम दुसरों की बुराया तो कर लेते हैं लेकिन हम अपनी बुराया नहीं कर पाते हैं अगर हम दुसरों की बुराया करना छोड़ दें और अपनी बुरायों के बारे में पता लगाएं तो हम उसमें सुधार कर सकते हैं और रोजमर्ना के बिजनेस और सामाजिक जीवन में सेक्सस हासित कर सकते हैं। रिसर्च से पता चला है कि किसी की आर्थिक सपलता का केबल 15% ही उसकी टेक्निकल नॉलेज़ पर नेवर करता है। जबकि उसकी सेक्सस का 85% उसकी सोसल स्किल पर नेवर करता है। यानि उसका व्यक्तित और लोगों को नेटरुत करने की कला उसे 85% सेक्सस दिलाती है। अगर हमें किसी भी छेत्र में सेक्सस होना है तो लोगों को प्रभायत करना साय सबसे बड़ी चुनाती होगी। तो हम डेलकानेगी की बुक How to Win Friends and Influence People से सीखेंगी लोगों को किस प्रकार से प्रभायत किया जाए। डेलकानेगी एक अमेरिके लिकक्ति जिन्हों 15 साल के रिशर्च के बाद उस तक प्रस्कासित हुई। लेते हैं प्रिंसिपल नमबर वन डॉन क्रिटिसाइज। अगर आप ये चाहते हैं कि लोग आपको पसंद करें तो आप उन्हें क्रिटिसाइज मत करो। लोगों को क्रिटिसाइज करने से उनका विहेवर चेंज नहीं होता। क्योंकि इंसान रीचन से नहीं, इमोशनल से चलता है। हम किसी की क्रिटिसाइज करपे सायद अपनी व वेट चेंज होता है। उल्टा वो यह सोचता है कि हम एक बुरे इंसान है। कई सेक्सेस्पूर लोगों ने हैविट्स वनाई है कि वो ओपनली किसी की किर्टिसाइज नहीं करते है। अग्जमपल, प्रैंबिंट फ्रैंक्लिंड लोगों के साथ ब्हार करने वे इतने कुसल हो गए कि उन्हें फ्रांस के राज़ूत के रूप में भेज़ा जा। प्रैंबिंट फ्रैंक्लिंड ने अपश forgat बताते हुआ कि मैं किसी के बारे में नहीं बोलूँगगा और हर किसी के बारे में अच्छा बोलूँगा अपरहाम लिंकन अपने बिरोधियों पर आलोशनात्मक पत्र लिखते थे और उन्हें अग्वार में चपवाते थे एक बार बात को ज़्यादा ही बिगड़ गए हमके एक परोधि ने क्रिटिसाइज से प्रेशान होका इपरहाम लिंकन को तलवार से लड़ने का चैलेंग दे दिया लिंकन की क्रिटिसाइज करने की आदत उनकी जान पर बनाए इसके बाद उन्होंने फिर कभी किसी बात के लिए किसी की आलोशना नहीं की कभी भी ऐसा नहीं सोचना चाहिए कि हम बहुत बड़े हैं और दूसरे लोगों से हम जागा जानते हैं लोगों की आलोशना करने के बज़ाए हम उन्हें समझने की कोशिस करनी चाहिए हमें यह पता लगाना चाहिए कि जो काम भी करते हैं उन्हें भी क्यों करते हैं यहां अनुषना से जादा रोचप और लाबदायक होगा सहन सक्ती और देलता का माहल भी मनेगा सब को समझ लेने का मतलब है सब को माप कर देना अब नहीं बात एक्सल लेने की यह तो किलियर है कि हम दुसरों की मदद के बिना सेकसल नहीं हो सकते अगर हम दुसरों की बुराया करेंगे तो वो हमारी मदद नहीं करेंगे और कब किसकी मदद की जरुत पर जाए इसलिए मैं हर रोज लोगों के साथ होता हूँ और वहाँ पर किसी की क्रिटेसाइज हो रही है तो मैं मन ही मन अपने आपको याद दिलाता हूँ डॉन क्रिटेसाइज जी वीडियो पसंद आए तो लाइक कीजिए सब्सक्राइब कीजिए और कमेंट्स कीजिए वीडियो देखने के लिए आप सबका धन्यवाद